जो शब्द वाक्य में NOUN अथवा PRONOUN की विशेषता बताते हैं उन्हें हम Adjective कहते हैं। सभी एग्ज़ाम्स में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है Adjective. बिना डेफिनेशन के अगर हम Adjective को समझने की कोशिश करें तो Adjective वह होता है जो कि किसी भी NOUN या PRONOUN यानी कि किसी भी नाम के आगे या पीछे लगकर एक Meaningful Sense दे रहा हो, तब हम उस शब्द को Adjective कहते हैं। जैसे समायरा एक नाम है, यानी कि समायरा एक NOUN है। इसके आगे अगर हम Cute Samaira लिखते हैं तो Cute Samaira के आगे लग के एक Meaningful Sense बना रहा है, Cute Samaira यानी कि प्यारी समायरा। वैसे ही Beautiful Samaira और Intelligent Samaira, ये दोनों ही word समायरा के आगे लगकर एक Meaningful Sense दे रहे हैं। ये तीनों वर्ड्स समायरा के आगे लगकर एक Meaningful Sense दे रहे हैं, इसलिए ये तीनों word Adjective कहलाएंगे। सबसे नीचे लिखा है box Samaira, pen Samaira, table Samaira. ये तीनों ही word समायरा के आगे लगकर कोई भी Meaningful Sense नहीं दे रहे हैं, इसलिए ये तीनों वर्ड्स Adjective नहीं कहलाएंगे। हम Adjective सिर्फ उन्हीं वर्ड्स को कहेंगे जो NOUN और PRONOUN के आगे या पीछे लगकर Meaningful Sense दे रहे हो। जो वर्ड्स NOUN और PRONOUN के आगे या पीछे लगकर कोई भी Meaningful Sense नहीं दे रहे हो, तब हम उन वर्ड्स को Adjective नहीं कहेंगे। आप सभी को आसान शब्दों में यह समझ में आ गया होगा कि हम Adjective किसे कहते हैं। EXAM में सबसे ज़्यादा जो टॉपिक पूछा जाता है उसे हम कंपैरिजन ऑफ Adjective कहते हैं, यानी कि comparison of degree. Comparison of adjective तीन प्रकार के होते हैं, पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री। जब केवल एक के बारे में ही बात हो रही हो तो उसे हम पॉजिटिव डिग्री कहेंगे। पॉजिटिव डिग्री में हम SIMPLE वर्ड्स का यूज़ करते हैं। जब दो के बीच में तुलना हो रही हो तब हम उसे कंपैरेटिव डिग्री कहते हैं, और जब किसी एक की सबके साथ में तुलना हो रही हो तो उसे हम सुपरलेटिव डिग्री कहते हैं।
सुपरलेटिव डिग्री का इम्पॉर्टेंट पॉइंट यह है कि जब भी हम सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे तो हमेशा उसके पहले द लगाएंगे। अगर आप सुपरलेटिव डिग्री के पहले द नहीं लगाएंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। कंपैरिजन ऑफ डिग्री में हम टाइप वन देखते हैं। पॉजिटिव डिग्री हमेशा SIMPLE word ही रहेंगे, जैसे फास्ट, स्लो, हाई, लो, ये सभी SIMPLE word है। जब हम कंपैरेटिव डिग्री की बात करेंगे तब इन SIMPLE word के लास्ट में ई आर लगा देंगे, जैसे फास्टर, स्लोअर, हायर, लोअर, ये सभी कंपैरेटिव डिग्री के अंदर आते हैं। और जब सुपरलेटिव डिग्री की बात करेंगे तब हम इन SIMPLE word के लास्ट में ई एस टी लगा देंगे, जैसे फास्टेस्ट, स्लोएस्ट, हाईएस्ट, लोएस्ट। ये सभी वर्ड्स सुपरलेटिव डिग्री में यूज़ करेंगे। और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो हमने आगे पढ़ा था कि जब भी हम सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे तब उन वर्ड्स के आगे द लगाएंगे। टाइप वन के एग्जाम्पल्स में सबसे पहला EXAMPLE है लेपर्ड कैन रन फास्ट, तेंदुआ तेज़ी से दौड़ सकता है। यहाँ पर सिर्फ एक अकेले तेंदुए की बात हो रही है। यहाँ पर हम तेंदुए की क्वालिटी SIMPLE word में बता रहे हैं कि तेंदुआ फास्ट दौड़ सकता है। सिर्फ एक अकेले तेंदुए की बात हो रही है, इसलिए इस सेंटेंस को हम पॉजिटिव डिग्री सेंटेंस कहेंगे। दूसरे EXAMPLE में leopard can run faster than deer, यहाँ पर लेपर्ड और डियर यानी कि तेंदुए और हिरन के बीच में तुलना हो रही है। तेंदुआ हिरन से भी तेज दौड़ सकता है। दो के बीच में तुलना हो रही है, इसलिए कंपैरेटिव डिग्री कहेंगे। थर्ड EXAMPLE में है leopard can run the fastest. यहाँ हम एक अकेले लेपर्ड की सबके साथ में तुलना कर रहे हैं कि लेपर्ड सभी से तेज दौड़ सकता है, तो ये सुपरलेटिव डिग्री कहलाएगा। टाइप टू, पॉजिटिव डिग्री हमेशा SIMPLE word ही रहेंगे।
जब हम SIMPLE word के आगे मोर लगा देंगे तब वह कंपैरेटिव डिग्री कहलाएगा, और जब हम SIMPLE word के आगे मोस्ट लगा देंगे तो वह सुपरलेटिव डिग्री कहलाएगा। टाइप वन और टाइप टू के बीच में अगर हम SHORT TRICK लगाएं तो 80% केस में ये SHORT TRICK काम आती है। SHORT TRICK यह है कि कोई भी SIMPLE word जो सिक्स अल्फ़ाबेट से ज़्यादा है तो उसके आगे मोर या मोस्ट लगा, और अगर SIMPLE word सिक्स अल्फ़ाबेट से कम है तो उसके लास्ट में ई आर या ई एस टी लगा दो। ये SHORT TRICK 70 से 80% वर्ड के साथ में ही काम करती है, 100% नहीं। टाइप टू का फर्स्ट EXAMPLE है सिंड्रेला इज ब्यूटीफुल। सिंड्रेला खूबसूरत है। यह एक पॉजिटिव डिग्री सेंटेंस है क्योंकि यहाँ सिर्फ और सिर्फ सिंड्रेला के बारे में ही बात की जा रही है। सेकेंड EXAMPLE में है Cinderella is more beautiful than Ram Katori. यहाँ पर हम सिंड्रेला की तुलना राम कटोरी आंटी जी से कर रहे हैं कि जो सिंड्रेला है वो राम कटोरी आंटी जी से ज़्यादा सुंदर है। यहाँ पर दो लोगों के बीच में तुलना हो रही है, इसलिए इसे हम कंपैरेटिव डिग्री कहेंगे। थर्ड EXAMPLE है Cinderella is the most beautiful. Cinderella सबसे सुंदर है। यहाँ पर हम सिंड्रेला की तुलना सभी से कर रहे हैं। एक ही व्यक्ति की तुलना सभी के साथ करना यानी कि ये सुपरलेटिव डिग्री है। टाइप थ्री, इन्हें इर्रेगुलर कंपैरिजन कहा जाता है। टाइप वन और टाइप टू में पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री, इन तीनों में SIMPLE word सेम थे। टाइप वन और टाइप टू दोनों में अंतर यह था कि टाइप वन में कंपैरेटिव डिग्री में SIMPLE word के लास्ट में ई आर और सुपरलेटिव डिग्री के लास्ट में ई एस लगता है, और टाइप टू में कंपैरेटिव डिग्री में SIMPLE word के आगे मोर लगता है और सुपरलेटिव डिग्री में SIMPLE word के आगे मोस्ट लगता है।
टाइप थ्री में पॉजिटिव डिग्री के वर्ड डिग्री के साथ चेंज हो जाते हैं, जैसे गुड और वेल पॉजिटिव डिग्री वर्ड है। जब इन्हें कंपैरेटिव डिग्री में लिखा जाएगा तब गुड और वेल का बेटर हो जाएगा, और जब इन्हें सुपरलेटिव डिग्री में लिखा जाएगा तब गुड और वेल का बेस्ट हो जाएगा। टाइप थ्री का फर्स्ट EXAMPLE है राम इज़ गुड, राम अच्छे हैं। यहाँ केवल राम के बारे में बात हो रही है कि राम अच्छे हैं, इसलिए यह पॉजिटिव डिग्री कहलाएगा। EXAMPLE टू है Ram is better than Ravan. यहाँ राम की तुलना रावण से हो रही है। राम और रावण इन दोनों के बीच में कंपैरिजन हो रहा है, इसलिए यहाँ कंपैरेटिव डिग्री होगा। थर्ड EXAMPLE में राम इज़ द बेस्ट, राम सबसे श्रेष्ठ है। यहाँ राम की तुलना सबके साथ की जा रही है, इसलिए यह सुपरलेटिव डिग्री सेंटेंस होगा। इन तीनों EXAMPLE में कंपैरिजन के साथ साथ वर्ड चेंज हो गए हैं, good, better, best. Type three के positive degree good, well, bad, ill, evil, much, many. बस इन वर्ड्स को आप याद कर लो और हमेशा यह ध्यान रखना कि ये वर्ड डिग्री के साथ चेंज हो जाते हैं। बाकी जितने भी SIMPLE वर्ड्स हैं वह सभी टाइप वन और टाइप टू में आते हैं।